पिछले एपिसोड में आपने देखा हल्क मैन हैटन में आके सबसे कहता है कि 24 गंटे में उसे इलुमिनाटी के सारे मेंबर्स अपने सामने चाहिए नहीं तो वो पूरे अर्थ की बैंड बजा देगा जिसके बाद आयरन मैन और मिस्टर फैंटेस्टिक रॉबर्ट रेनल्स यानि सेंट्री को बलाने जाते हैं पर सेंट्री की टोनी से कुछ बात होती है जिसके बाद टोनी हल्क बस्टर आर्मर में हल्क से लड़ने आता है और तभी उनके बीचिक जबरदस लड़ाई होती है जिसके अंत में हल्क आयर्ण मैन की जबरदस्ट पिटाई कर देता है नियुयोक सिटी से डैनी हल्क और आयर्ण मैन के लड़ाई देखकर दंग रह जाता है और तब वो डॉक्टर स्टेंज के पास आता है ये बोलते हुए कि आयर्ण मैन की बहुत बुरी पिटाई हो चुकी है तो अब आपको बाहर निकलना ही होगा अब कब तक यहां छुपे रह सकते हैं अब बाकी सुपर हीरोज उससे लड़ने गए हैं हल्क उन सब की जान ले लेगा जिसपे डॉक्टर स्टेंज कहते हैं कि हल्क किसी की जान नहीं ले सकता तब आयर्ण फिस्ट कहता है कि क्या पता वो अपने प्लैनेट की तबाह होने की वज़े से बदल गया हो तब रोनिन कहता है कि डॉक्टर स्ट्रेंज का उसके प्लैनेट की दबावने से कोई लेना देना नहीं है जिसपे डॉक्टर स्ट्रेंज कहते हैं कि ये सही बात है पर उसे स्पेस में भेजकर हमने गलती तो करी है तो अब तुम लोग जाओ और उसे मेरे से बदला लेने दो जिस पे डैनी कहता है कि ये आप क्या कह रहे हैं आप चाहें तो उसे एक जटके में मार सकते हैं तब डॉक्टर स्ट्रेंज कहते हैं कि नहीं यहां कोई और रास्ता जरूर होगा इसलिए मैंने मंतर जपना शुरू कर दिया है जिसका मुझे नहीं पता कि अंत क्या होगा पर मैं किसी ऐसे को भी ढूंड रहा हूँ जो कि हलक को हरा भी दे और से वापिस पहले जैसा भी कर दे पर तब भी वो मुझे उसमें घुसने नहीं देगा क्योंकि वो हमसे नफरत कर हलक आयरन मैन की बुरी तरह पिटाई कर चुका था और ये नजारा देखकर ल्यूक बोलता है कि अगर ये सब होई रहा है तो ठीक है हम भी लड़ना शुरू करते हैं वो अकेला ही तो है पर तभी हलक के साथी यानि वार बाउंड अफ सकार सामने आते हैं और वो बोलते है कि हमारे राजा अकेले नहीं हैं हम हमेशा अपने राजा के लिए उनके साथ खड़े हैं वो हमारे हीरो हैं जिन्होंने हमारे प्लैनेट को तबाह होने से बचाया जबकि तुम आयरन मैन, रीड रिचर्ड्स और डॉक्टर स्रेंज के साथ हो जिन्होंने हमारे प्लैनेट क पीछे से सैमसन बोलता है कि तुम ये क्या कर रही हो? क्या तुम हल्क की साइड हो? शीहल्क कहती है कि यही तुम लोगों की प्राउब्लम है, तुम्हें हर जगा साइड सी दिखते हैं, जबकि मैं यहाँ अपने कजिन से बात करने आई हूँ. तब शीहल्क हल्क के पास जाके कि ब्रूस अगर तुम वहाँ हो तो मेरी बात सुनो, मुझे तुम्हारी मलत करने दो, जिस पे मीख जवाब देता है कि क्या तुम उन सभी को वापिस ला सकती हो जिन्होंने सकार पर अपनी जान गवाई, क्या तुम हमारे बड़े बज़ुर्गों को जिन्दा कर सकती हो, क् जिस पे शी हल्क कहती है कि मैं तुम से बात नहीं कर रही। तब हल्क शी हल्क को वहां से चले जाने हो कहता है। जिस पे शी हल्क कहती है कि मेरी बात सुनो। अगर टोनी और बाकी लोगों ने तुमारे साथ गलत किया है तो हम उन्हें कानूनी तरीके से सजा दिलवा सकते है तुम जानते हो मुझे, मैं हमेशा तुम्हार साथ दूगी, तुम्हें बस सही कदम उठाना है, पर हल्क कहता है कि चली जाओ यहां से, शी हल्क कहती है कि नहीं, जिस पे हल्क कहता है कि फिर बोलना बंद करो और लड़ना शुरू करो, तब ही शी हल्क अपने साथियों के पर वो अपने आपको बचाते हुए अचानक हलक को एक जोड़ार मुक्का मारती है। कि क्या तुम भागने की कोईश कर रहे हो मॉंस्टर पर हल्क उसके वार से बच जाता है और अगले ही पल हल्क एरीस को जमीन में गार देता है और से जवाब देता है कि कभी नहीं और तब वार बाउंड और सकार और एवेंजर्स के बीच जबरदस लड़ाई शुरू हो जात हम बस यहां मार खा रहे हैं जिस पे मिस मारवल कहती है कि बिलकुल हम मार खा रहे हैं पर यहीं ज़रूरी है अभी ताकि रीड रिचर्ड्स को अपनी मशीन के लिए टाइम मिल सके तब हम देखते हैं रीड को एक मशीन इंस्टॉल करते हुए उस मशीन में प्रॉपर चार तभी तचाला कहता है कि नहीं ये लड़ाई अब हम सब की है वहीं पर स्टॉम भी रीड को समझाती है कि हल्क ने एवेंजर्स को भी हरा दिया है तो तुम्हें हम में से किसी एक की यहां जरूत पड़ेगी ही रीड आगे कुछ बोलने की कोशिश करता है पर सूजन भी रीड पर जा गिरता है तभी हल्क के साथ ही बाकी सब की तरफ बढ़ते हैं कॉर्क दर थिंग यानि बेन से कहता है कि हमें सिरफ रीड रिचर्ड चाहिए जिस पर बेन बोलता है कि उसके लिए तुम्हें मुझ से होकर गुजरना पड़ेगा तभी हल्क के साथ ही बोलते हैं कि को को बोलता है कि संभल जाओ और तभी जॉनी अपनी फायर पावर और स्टॉम अपनी लाइटनिंग एक साथ करके हल्क पर बरसाते हैं और वहाँ एक जबरदस धमाका होता है जिससे आसपास कि सारे लोग दूर जाके गिरते हैं पर जब बैन नीचे देखता है उसे यकीन नही होता उस जबरदस आग के हटते ही सब को दिखता है हल्क जिसके हाथ में होता है बुरी हालत में पड़ा हुआ जॉनी तभी बैन नीचे कूटता है जिसे कौर बोलता है कि रुख जाओ तुम पहले ही हार चुके हो जिस पे बैन बोलता है कि मैं ये हमेशा से सुनता आ रहा ह हूँ पर हम लोग तब तो बिल्कुल पीछे नहीं अटते जब मुक्के बाजी का टाइम हो और तभी बैन हल्क को एक जबरदस मुक्का मारता है बैन के उस मुक्के से हल्क के मुझ से खून आये लगता है तब वो उसकी तरफ गुस्से में देखता है जिसे देखके बैन थ सभी लोग सहम जाते हैं और हल्क का एक साथी कहता है कि जो भी अब मरने वाला है उसे एक अच्छी मौत मिले पर इससे पहरे कि हल्क दर्थिंग पर अपना फाइनल अटेक करने जाता उसे एक रोशनी दिखती है जिसे देखके बैन बोलता है कि तुम्हें बहुत देड उन लोगों में से एक है जो कि हल्क को शांत कर सकते हैं हल्क और सेंट्री सचे दोस्त हैं ना कि तुम वार बाउंड्स की तरह सेंट्री हल्क की तरफ अपना हाथ बढ़ाता है और हल्क उसकी तरफ अपना पर जैसे ही वो दोनों हाथ मिलाते हैं हम देखते हैं एक मशीन जि कि ये ठीक नहीं है और अगले ही पल हल्क रीड को एक पंच मारने जाता है पर सूजन उसे अपनी पावर से रोक लेती है और हल्क को रुकने हो कहती है जिस पर हल्क कहता है कि अगर मैं एक बॉम लगा के तुमारे पती और तुमारे बच्चों को मार देता तब भे तुम यही कहती सूजन कहती है कि तुम जानते हो कि रीड ऐसा कुछ नहीं करेगा पर हल्क कुछ नहीं सुनता और वो सूजन की इन्विजिबल शील्ड को तोड़ने लगता है और अगले ही पल हल्क पूरी इन्विजिबल शील्ड को तोड़ देता है और तब वो रीड की तरफ बढ़ता है और उस पर हमला करना शुरू करता है रीड खुद को बचाने के लिए अपने आपको हल्क की बाड़ी में लपेट लेता है पर इन सब का कोई फायदा नहीं होता हल्क रीड की इलास्टिक बाड़ी पर लगातार मुक्के बरसाना शुरू करता है और अपने फाइनल ब्लो से रीड की हालत खराब कर देता है तब सूजन रॉबर्ट को कांटेक्ट करती है और से कहती है हम फेल हो गए हमने ये सब तुम्हारे बिना करने की कोशिश करी रीड ने तुम्हारी एनरजी को सिंतेसाइज करके हल्क को शान्त करने की कोशिश भी करी पर कोई फायदा नहीं हुआ हमें अब तुम्हारी जरूत है हमें अब असली सेंट्री की जरूत है सेंट्री अपने घर में बैठा सूजन की बातों को सुन रहा होता है नुई यॉर्क में कई साए लोग हल्क को चियर कर रहे होते हैं तब वहाँ के नजारे को देखके रिक जोंस को यकीन नहीं होता और तब हम देखते हैं हल्क को जो कि अपने साथियों के साथ सारी हीरोस की घायल बाड़ी को उठा कर ला रहा होता है वहीं पर एक रिपोर्टर वहाँ खड़े लोगों से पूछता है कि पूरा शहर खाली करवा दिया गया है तब भी तुम लोग यहां क्यों हो तब उन में से एक बोलता है क्योंकि मैं देखना चाहता था कि उस आयर्ड मैν का क्या होगा जब हल्क आएगा तो तब वो रिपोर्टर रिक जोंस के पास आता है और षसे पूशता है कि तुम यहां क्यों हो रिक बताता है कि मैं यहां अपने दोस्च से मिलने आया हूँ तभी Rik Hulk के सामने जाता है और से पूंसता है कि तुमने मुझे पहेचाना मीख बोलता है कि हां हम तुम्हें जानते हैं हमारे पास तुम्हारी फाइल भी है तुम अपने आपको हल्क का दोस्त कहते हो तुमने भी उसे छोड़ दिया था तो बताओ तुम्हें यहां किसने भेजा है क्या तुम्हें कैप्टन अमेरिका ने भेजा है जिस पे रिक बोलता है कि कैप्टन मर चुके हैं हल्क ये सुनकर हैरान हो जाता है तब रिक आगे बोलता है कि यहां बहुत कुछ हो चुका है टोनी और रीड ने कई पंगे कर दिय पूछते हैं काश तुम यहां पहले होते हम सब को तुम्हाई जरुत थी पर ऐसे नहीं हल्क रिक की बातों से थोड़ा शांत होता है और वो रिक के कंदे पर हात रखता है और तभी डॉक्टर स्रेंज को अपना रास्ता मिल जाता है अगले ही पर डॉक्टर स्रेंज हल्क के अंदर घुसने की कोशिश करते हैं जिसकी वज़े से हल्क अपना सर पकड़के जोर से चिलाता है कि मेरे दिमाग से बाहर निकलो और तब हल्क वहां से उचल के पास की एक नदी में जा गिरता है सेंक्टोरम में एको डॉक्टर स्रेंज से पूछती है कि क्या हुआ डॉक् हल्क और हर्कियूलीस के बीच में लडाई शुरू होती है दूर खड़े शील लेजेंड कमांडर जोन्स ये सब देख रहे होते हैं तब ही उनके पास एक सीनियर का कॉल आता है और उनसे पूछा जाता है कि ये सब हो क्या रहा है जोन्स बताता है कि हमने हर्कियूलीस और हल्क से लड़ने के लिए भेजा है पर वो सीनियर बोलता है कि अपनी टीम को वहाँ से हटाओ जोन्स कहता है कि थोड़ी दिर रुख जाओ यहाँ पे कुछ स्यिविलिइन्स भी हैं और हर्कियूलीस की टीम शायद हल्क से निपट सके पर वो सीनियर कहता है कि भूल जाओ तब हम देखते हैं कि वो सीनियर और कोई नहीं बल्कि हल्क का पुराना दुश्मन जनरल थैडियस थंडर बोल्ट रॉस था और वो जोन्स से कहता है कि उन कॉस्ट्यूम वाले जोकरों को अपनी बारी मिल चुकी थी अब मेरी बारी है दुचatics कर वोगज़ मेरी मिल और को अपनी बारी है